तुईट किया इसके बाद सांसत पपू यादव ने भी उनका समर्थन कर दिया है पपू यादव ने भी सहमती जताई और उन्हें कहा है कि राहूल गांधी का राहूल गांधी की जो आशंका है वो बिल्कुल सही है सरकार का रवया सही नहीं है पीम की सोच सम्वधानिक और लुकतांत्रिक नहीं है पपू यादव ने भी राहूल गांधी के पोस्ट पर कहा है कि सरकार का रवया सम्वधानिक नहीं है कि उन्हें जो जानकारी मिली है कि उनके खिलाफ एडी रेट की तयारी की जा रही है और वो इसका स्वागत करेंगे जो लगातार आप देख रहे हैं साजिस लगातार बेक्तिगत हमला और अनुराग ठाकूर के ट्वीट को ब्यान को ट्वीट करना तो एक नीजी हमला ही है ना राजनीती में नीजी हमले की कोई जगह नहीं है चाय कोई प्रधान मंत्री जी पर कोई नीजी हमला करें वो भी जगह नहीं है विपक्स के नेता पर या किसी पर हमला करता वो भी जगह नहीं है कुछ भी संभव है, मरता क्या नहीं करता, तीन बार, उनका एक ही लक्ष था कि हम तीन बार के प्रधान मंतरी की गिंती में स्रिंखला में हम आ जाएं, उसके बाद इनका बिलकुल जो तरीके हैं, सोच हैं, वो बिलकुल बहुत डिमोक्रेटिक नहीं है, बहुत संबेदानिक लुक्तांत्रिक नहीं है तो डर और संका सब को बनी रहेगी और बिना किसी तत्थ के बिना किसी जानकारी के राहुल गांदी जी ट्वीट तो किये नहीं होगे राहुल गांदी के इडी पर आरोप के बाद बंतुरी गिरिजास सिंग ने भी पलट वार किया और बयान दिया। राहुल गांदी को ये जानकारी कहां से मिली कि उनके खिलाब ड्री एडी पर रानिंग कर रही है। और साथी साथ उनों ने कहा है कि किस अधिकारी ने राहूल को ये इस बारे में जानकारी दिये वो बताएं राहूल गांधी पर रम फैलाने का रोप लगाया है गिरिराज सिंग ने राहूल पर जूट की खेती करने का रोप लगाया है इतना जूट हमने नहीं देखा, गृराज सिंग ने कहा है, राहुल गानी पर रम फेराने कार उपग, राहुल गानी ने कहा कि उन पर ईडी चापे मारी कर सकती है, यूजना बनाई जा रही है और इसी को लिकर गृराज सिंग ने भी बयान दिया भाग्य है इस देश का संबैधानिक पद पर बैठा बैक्ति इतना बड़ा एलोपी जूट बोलेगा भरम फैलाएगा शंबिधान की खेती करने की बात करता है संबिधान लेकर के शदन में आते हैं मैं चुनवती देता हूँ कि ये राहुल गांधी बताएं कौन अधिकारी ने इनको इंसाइडर में फोन किया ये भरम मत फैलाएं ये सरमिंदित है अनुराग ठाकुर के परसनों का जवाब नहीं दे पाए इनके परदादा पिछरों को दोखा दिया जवाहरलाल नहरू इनकी दादी दोखा दी मंडल कमिशन के रिपूर्ट पर इनके पिता जी ने हाउस में रोका इन्हों ने नहीं उसको उजागर किया ये पिछरों के बड़े दुस्मन है नया नेलेटिव गरने में जूट की खेती करने में माहिर हैं देश क पादूर भाग गया है पर भी यही हाल है उच मादमी के साथ आज से मादमी का वेरिफिकेशन होना है लेकिन सिक्षक कब तक इंतजार करेंगी ये कहना मुश्किल है समबादाता रजनीश कुमार की इस रिपोर्ट को देखिए बिहार के सभी 38 जिले में सक्षमता पास नियोजिट टीचर्स की काउंसलिंग होने वाली है लेकिन सभी टीचर्स आज काउंसलिंग के लिए DRCC के इंदर जब पहुँचे हैं तो पता चला है सरवर ही डाउन है यानि राज़ानी पटना के साथ साथ बिहार के अधिकतर जिले से ये खबर आ रही है कि DRCC सेंटर पर काउंसलिंग ठप है क्योंकि आधार का जो सरवर है वो डाउन हो चुका है सेर हम लोग तो यहां आठ बजे से पहुचे हुए हैं हम लोग का पहला स्लोड था नोव जह से लिके10 बजे तक लेकिन आठ बजे हम यहां पहुच गए यहां पर कोई सटा हुआ भी नहीं है कि हमें सबसे पहले कहां जाना है कई आदा घंट-ा बैटने के बाद पता चला क बताए कि आप लोग वहां जाए लाइन वहां लगा हुआ है नौ वजे से हम लोग अथम इंप्रेशन हुआ जब काउंटर पर आये थम इंप्रेशन के बाद कॉंसिलिंग के लिए डॉक्मेन तो पता चला कि एक दो के होने के बाद सर्वर डाउन है और हम लोग बुके प्या कॉंसिलिंग नहीं हुई सक्षामता परिक्षा में थर्ड ऑप्षन मेरा पटना मिला था जब कि मेरा नंबर 92 था अकाउंटेंसिव में आपको थर्ड मिला है बक्सर फर्स्ट वाइस था चेकन भोजपूर पटना थर्ड तो थर्ड च्वाइस मिला है असने दिर में यह पांच काउंटर है जिसमें जो है आठ है हर एक परता से एक जो का हुआ है ना हाँ हमारा काउंटर में तीन हुआ है हम लोग पांच गोड़ आगा है लेकिन सभी टीचर अभी अलग हट गये हैं इंतजार में है कि जैसे ही सरवर चालू होगा और जो अपडेशन है उसा काम कैसे पूरा करेंगे कैमरा में दीपत के साथ रजनीश कुमार न्यूज 18 पटना पर आपको बता देैं कि सदन में सरकार चार विधयक लाएगी जार्हऑन अगनेशमन सेवा विधयक पेश किया जाएगा वित्यमंतरी ने विध्यक पेश किया आज सदन में सिम हमंत जवाब दे सकते हैं हमन सोरें दो बजी तक बिना विपक्ष के ही सदन चलेगा तो यह बड़ी खबा जारकन विधान सबा का मौनसुल सत्र आज आखरी दिन है और आज आखरी दिन बेहत बहत पूर्ण दिन है चुकि आज कई सारे सवालों के जवाब मुख्यमंत्री हेमन सोरेन देंगे और बहुत सा ऐसी देखना होगा कि मुख्यमंत्री हेमन सोरेन कौन कोन से सवालों के जवाब देते हैं और क्या कुछ बातें सदन में रखते हैं मुख्यमंत्री हेमन सोरेन जारकन विदान सबाग का आज आपको बताते कि मौनसून सत्र का आखरी दिन है और ऐसे में विपक्ष जो है सदन के बाहर जमकर हंगामा कर रहा है बालू बेचकर के विरोध जताय जा रहा है विपक्ष की तरफ से बताते चलें 100 रूपे किलो बेच रहे हैं बालू जो विपक्ष है वो बालू बेचकर सरकार पर कई तरीके के आरूप लगा रहा है बालू खनन को लेकर सरकार का विरोध किया जा रहा है देखे इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहां पर बालू बेचकर क दिखाया जा रहा है विपक्ष से बाल। बेच कर विरोद कर रहे हैं बीज़पी के विदायक जाए और चो कि निलंबित हैं विपक्ष के कई विदायक ऐसे में सदन के बाहर विपक्ष के द्वारा जबर्दास थंगामा किया जा रहा है आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बालू बेच करके यहाँ पर विरोध जदा रहे हैं विपक्ष और इसे के साथ न्यूस रूम लाई में फिलाल के लिए इतना है तमाम ख़बरों के लिए आप देखते रहेंगे न्यूस एटी